मैंने पढ़ाते पढ़ाते ये नोटिस किया कि जो बच्चे हैं वो सारे सब्जेक्ट में तो ठीक है, बट जो English है ना उनकी बहुत ही वीक है। छोटे छोटे वर्ड्स को वो कैच नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से वो English बोल नहीं सकते थे। रोज़ मैं फाइव वर्ड्स को अपने कॉपी में नोट्स बनाती थी और वो फाइव वर्ड्स को मैं याद कर लेती थी। स्टार्टिंग में आपको अगर बोलना है English तो आपको शॉर्ट सेंटेंसेस उठाने होंगे। अब आप बोलेंगे कि मैम इतना टाइम कहाँ है। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि जो English सीखने का स्टेप क्या होता है। English सीखने के लिए आपको तीन बातें ज़रूरी होती है। Hello everyone, my name is Pooja, I am twenty years old. मैं वेस्ट बंगाल के एक छोटे से सिटी आसनसोल से बिलोंग करती हूँ। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ। मेरे फादर एक ड्राइवर है और हम चार भाई बहन हैं। एक ड्राइवर के लिए चार बच्चों की स्टडी कराने में कितने खर्च होते हैं ये आप सब समझते होंगे। फिर भी मेरे फिर भी मेरे फादर ने सभी को इक्वली स्टडी करवाया। फिर एक टाइम ऐसा है कि मेरी बड़ी बहन की शादी होने वाली थी। मेरे फादर को काफ़ी लोगों से पैसे बोरो करने पड़े थे। इस टाइम ऐसा आया कि मेरे फादर को काफ़ी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ा था। फिर मेरे भैया ने डिसाइड किया कि वो जॉब करेंगे और मेरे फादर की हेल्प करेंगे। फिर वो दिल्ली चले आए जॉब करने के लिए और मैंने डिसाइड किया कि मैं घर में जो लोकल बच्चे जो होते हैं ना आसपास के, उन लोगों को मैं ट्यूशन प्रोवाइड करूँ। इसीलिए मैंने ट्यूशन प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। मैंने पढ़ाते पढ़ाते ये नोटिस किया कि जो बच्चे हैं वो सारे सब्जेक्ट में तो ठीक है, बट जो English है ना उनकी बहुत ही वीक है। छोटे छोटे वर्ड्स को वो कैच नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से वो English बोल नहीं सकते थे। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं उन लोगों के लिए अलग से ट्यूशन प्रोवाइड करूँगी English की। तो मैंने एक टाइम उन लोगों के लिए English के लिए फ्री में पढ़ाना स्टार्ट किया, ताकि सभी बच्चे मेरे साथ जुड़ पाए और वो English ठीक कर पाए। ये सब सुनने में तो ठीक है, चलिए अब मैं अपने बारे में बताती हूँ। मैं ट्वेल्थ पास लड़की हूँ। एक ट्वेल्थ पास लड़की को लाखों बच्चों को स्टडी करवाना काफ़ी मुश्किल रहा होगा। मैं जब स्कूल में जाती थी, काफ़ी टाइम ऐसा होता था कि जो टीचर होते हैं ना वो English में कुछ पढ़ाते तो थे, लेकिन कोई कोई वर्ड हमें समझ नहीं आती थी। हम हम स्टडी तो प्रॉपरली कर लेते थे, लेकिन कुछ वर्ड को हम कैच नहीं कर पाते थे, जिसकी वजह से हम उस सेंटेंसेस को समझ नहीं पाते थे। वैसे तो काफ़ी बच्चों के साथ ऐसा होता होगा, मेरे साथ भी ऐसा हुआ है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि English सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप English सीखते हैं तो आप हर वर्ड को समझ सकते हैं और जो टीचर पढ़ा रहे हैं ना वो आप भी समझ सकते हैं। मैंने ट्वेल्थ तक पढ़ाई की, देन कोविड की वजह से मेरी पढ़ाई रुक गई, इसीलिए मैंने ट्यूशन ही स्टार्ट किया था। मैंने ट्यूशन मैंने ट्यूशन पढ़ाना स्टार्ट किया, कोविड की वजह से ट्यूशन भी रुक गई थी, सारे ट्यूशन कॉलेज सारे बंद हो गए थे और जो मैं बच्चों को पढ़ाती थी वो भी मैंने पढ़ा नहीं पाती थी। जिस फिर मेरे भैया ने सजेस्ट किया कि तुम्हें ऑनलाइन ट्यूशन प्रोवाइड करनी चाहिए, तो मैंने ऑनलाइन ट्यूशन प्रोवाइड की। तो ऑनलाइन पढ़ाते पढ़ाते मैंने काफ़ी बच्चे मेरे साथ ज्वाइन हो पाए, मैंने सभी को अच्छे से पढ़ाया। फिर कोविड ख़त्म हुआ तो मैंने डिसाइड किया कि मैं फिर से ऑफलाइन ही घर में ट्यूशन प्रोवाइड करूँगी। फिर मेरे भैया ने सजेस्ट किया कि जो गांव के जो बच्चे होते हैं, जो छोटे-छोटे सिटीज़ के जो बच्चे होते हैं, वो उतने पैसे उनके पास नहीं हो पाते कि वो ट्यूशन अफोर्ड कर पाए, इसीलिए तुम्हें ऑनलाइन पढ़ाना चाहिए। तो मैंने न्यू न्यू कंटेंट देखे, मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे कि कैसे वीडियोस को देखकर बच्चों को पढ़ाया जाए कि उन्हें अच्छी नॉलेज मिल पाए। इसीलिए मैंने फिर बहुत सारे वीडियोस देखे और मैंने उसी तरह से सारे बच्चों को टीच करना स्टार्ट किया। और मैंने और आज ऐसा मैं पढ़ाती हूँ कि मेरे साथ लाखों बच्चे जुड़े हैं एंड मैं सभी को अच्छे से पढ़ाती हूँ। बहुत सारे लोगों को ये कमेंट भी आते हैं कि मैम आपकी जो टीचिंग है काफ़ी अच्छी है और हमें समझ में भी आती है। मैं बिल्कुल ईजी वे में पढ़ाती हूँ, इसीलिए सभी बच्चे मेरे साथ जुड़ते हैं। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि जो English सीखने का स्टेप क्या होता है। English सीखने के लिए आपको तीन बातें ज़रूरी होती है। सबसे पहले लिसनिंग। लिसनिंग क्यों ज़रूरी होती है? आसपास जो आप सुनते हैं वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक जो छोटे बच्चे होते हैं, जब उनका जन्म होता है तो वो आसपास की बातों को सुनते हैं, उन्हें अब्जॉर्ब करते हैं, तभी तो वो कुछ बोल पाते हैं। जो इंडियंस के बच्चे होते हैं वो बचपन से हिंदी सुनते हैं, इसलिए वो हिंदी बोल पाते हैं। जो अंग्रेज के बच्चे होते हैं वो English सुनते हैं, इसलिए English बोल पाते हैं। इसी तरह से आप छोटे बच्चे तो नहीं, आप बड़े हो तो आपको उन सब चीज़ों को जो आप सुनते हैं उन सबको अब्जॉर्ब करना होगा। छोटे-छोटे जो ऑब्जेक्ट होते हैं, थिंग्स होते हैं, उन थिंग्स को जानना होगा। जैसे आप कुछ सामान देख रहे हैं, उन सामान को English में क्या बोलते हैं, उन सबको आप देखिए, उन्हें समझिए। जो आपको नहीं आता आप वो गूगल में सर्च करके देख सकते हैं। इस तरह से क्या होगा ना, आपकी जो लिसनिंग होगी वो इम्प्रूव होगी। आप जो सुनोगे, आसपास के जो बातों को सुनेंगे वो आप कैच कर पाओगे, ऑब्जॉर्व कर पाओगे, जिससे आपकी लिसनिंग इंप्रूव होगी। अब आप बोलेंगे कि मैम उतना टाइम नहीं होता है कि हम लिसनिंग कर पाए, घर का वैसा माहौल नहीं होता है कि हम English बोल पाए, आसपास के लोग English नहीं बोलते, घर के लोग English नहीं बोलते, तो कैसे English बोले। तो गाइस यूट्यूब में इसलिए तो वीडियोस डाले जाते हैं ताकि आप उसे सुन पाए। आप लोग क्या करते हैं, एक वीडियोस को उठाते हैं, एक मिनट तक उसे देखते हैं, आप लोगों को समझ नहीं आती है, फिर वो दूसरे वीडियो को आप उठाते हैं, फिर एक मिनट वॉच करते हैं। आप लोग को ऐसा लगता है कि ये तो मेरी बस की बात ही नहीं है और English छोड़ना आप छो-, English सीखना आप छोड़ देते हैं। लेकिन जब तक आप वो पूरा वीडियोस को देखिएगा नहीं, टेन मिनट की हो, थर्टी मिनट की हो, जब तक आप पूरे वीडियो को देखिएगा नहीं आपको समझ में कैसे आएगी। इसलिए आपको एक वीडियो को प्रॉपरली वॉच करना होगा, तभी आपको वो चीज़ समझ आएगी। तब एक घंटा पर डे वन मंथ तक एक घंटा अगर आप लिसनिंग करते हो ना, तो आपकी English उतनी ही इंप्रूव हो जाएगी। देन सेकंड आपकी स्पीकिंग, जो एक घंटे आप English की लिसनिंग करते हो, फिर एक घंटा आपको स्पीकिंग भी करनी पड़ेगी। अब आप बोलोगे उसमें भी टाइम नहीं है, तो गाइस अगर आपको English सीखना है तो आपको अपने लिए टाइम निकालनी पड़ेगी। English हमारी हॉबी नहीं है, English आज की ज़रूरत है। आप इंटरव्यूज़ देने जाते हो या फिर किसी चीज़ की फॉर्म फिलअप करते हो, सभी English में रहती है। तो English बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, आपको English ज़रूरत की तरह पे सीखना होगा कि आज जो जनरेशन चल रही है ना, English बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको English ज़रूरत की तरह पे सीखना होगा, आपको English के लिए टाइम निकालना होगा। तो आप English के लिए एक घंटा लिसनिंग कीजिए, देन जो आप सुनते हैं उसे एक घंटा आप स्पीकिंग कीजिए, देन आप रीडिंग कीजिए। आप न्यूज़पेपर देखते हो, कहीं भी आप न्यूज़पेपर देखते हो उसे रीड कीजिए। उनमें जो वर्ड आप देखते हैं उन वर्ड को सर्कल कर लीजिए। देन आप उन वर्ड को गूगल में ले जाकर ट्रांसलेट कर लीजिए कि उन वर्ड की हिंदी मीनिंग क्या होती है। या फिर आप ट्रैवल कर रहे हो, जो पोस्टर लगे रहते हैं, आप उन पोस्टर में जो वर्ड होते हैं उन्हें आप कैच कर सकते हो, उन वर्ड्स को आप सीख सकते हो। इससे आपकी रीडिंग भी हो जाएगी, लिसनिंग भी हो जाएगी और स्पीकिंग भी हो जाएगी। फिर वन मंथ बाद आपको खुद ही रियलाइज़ होगा कि आपकी English कितनी इंप्रूव हो गई है। चलिए अब मैं आपको ये बताती हूँ कि मैंने English कैसे स्टार्ट करी थी। मुझे जो English पढ़ाए जाते थे स्कूल में, मैं मैं उन वर्ड्स को अपने कॉपी में नोट्स बना लेती थी। देन मैं वो घर आती थी और उन वर्ड्स को मैं गूगल में ले जाकर ट्रांसलेट करती थी। रोज़ मैं फाइव वर्ड्स को अपने कॉपी में नोट्स बनाती थी और वो फाइव वर्ड्स को मैं याद कर लेती थी। इससे क्या होता था ना, मेरी वर्ड जो पावर है वो स्ट्रांग होती थी। देन मेरे सामने जो बुक रखी होती थी, न्यूज़पेपर रखी होती थी, मैं उसे पढ़ लेती थी। आसपास में जो पोस्टर लगी रहती थी मैं उसे पढ़ती थी। इससे क्या है, रीडिंग जो आपकी जो रीडिंग आप करते हो ना वो आपकी स्ट्रांग होती है। देन मैं शॉर्ट शॉर्ट सेंटेंसेस बोला करती थी। स्टार्टिंग में आपको अगर बोलना है English तो आपको शॉर्ट सेंटेंसेस उठाने होंगे। अगर आप वन मंथ तक शॉर्ट शॉर्ट सेंटेंसेस को बोलने की प्रैक्टिस करते हैं देन आप लॉन्ग सेंटेंसेस को स्विच कर सकते हैं। अगर आप शॉर्ट शॉर्ट सेंटेंसेस को बोलते हैं फिर वो शॉर्ट सेंटेंसेस को आप आपस में कनेक्ट करके आप लॉन्ग सेंटेंसेस बोलने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसी तरह से अगर आपको English बोलना स्टार्ट करना है, सबसे पहले आपको प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस करनी चाहिए। प्रोनाउंसिएशन क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब भी आप कोई वर्ड्स लेते हो, अल्फ़ाबेट लेटर, हम अल्फ़ाबेट जी की बात कर लेते हैं, कभी हम जी को ग में प्रोनाउंस करते हैं तो कभी हम ज में प्रोनाउंस करते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्यों हम ऐसा प्रोनाउंस करते हैं, कभी ग में कभी ज में? इन चीज़ों को जानना बहुत ही ज़रूरी है। देन हमें वर्ड्स को जानने चाहिए कि किन वर्ड्स का हम यूज़ अपनी रेगुलर लाइफ में कर सकते हैं। आप उन वर्ड्स को सीख लीजिए, देन आप शॉर्ट सेंटेंसेस को सीखिए, देन आप लॉन्ग सेंटेंसेस को स्विच कीजिए। अब आप बोलेंगे कि मैम इतना टाइम कहाँ है, तो गाइस आप जो सुबह से शाम तक जो English बोलते हैं, आप सुबह उठते हैं वहाँ से आप English बोलना स्टार्ट कीजिए। जो आप डेली लाइफ में जो करते हैं ना, सुबह उठना से लेकर ब्रश करना, नहाना, ब्रेकफास्ट करना या फिर रात में सोने तक की जो English होती है आप उसे बोलने की प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप टेन डेज वैसा करते हैं ना, देन आप देखिएगा आपकी English वैसे इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि आप अपनी डेली लाइफ वाली तो English बोल ही लेते हो। बहुत सारे टीचर्स ऐसे होते हैं जो बोलते हैं English सीखने के लिए English ग्रामर आनी ज़रूरी है। कुछ लोग बोलते हैं कि English के सेंटेंसेस याद कर लो, English बोलना सीख जाओगे। तो तो हम करें क्या, English ग्रामर सीखे या शॉर्ट सेंटेंसेस सीखे? तो गाइस English ग्रामर भी ज़रूरी है और सेंटेंसेस भी ज़रूरी है। अगर 50% आपको ग्रामर आते हैं तो 50% आपको शॉर्ट सेंटेंसेस भी आने चाहिए। आप ग्रामर की हेल्प लेकर कोई सा भी सेंटेंसेस को स्ट्रक्चर कर सकते हो और अपने सेंटेंसेस को आप इजीली फ्रेम कर सकते हो और अपनी डे टू डे कॉन्वर्सेशन में उसे यूज़ कर सकते हो। तो आपको अगर वर्ड्स आते हैं तो वर्ड्स तो बहुत ही ज़रूरी है, साथ में आपको शॉर्ट सेंटेंसेस भी ज़रूरी है और English ग्रामर भी ज़रूरी है। इसीलिए मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगी कि ग्रामर मत सीखो, शॉर्ट सेंटेंसेस मत सीखो।
आपको सब, आपको सारी चीज़ें इक्वली सीखनी चाहिए, चाहे वो ग्रामर हो या शॉर्ट सेंटेंसेस हो या वर्ड्स हो, सभी की नॉलेज बहुत ही ज़रूरी है। आप फॉर्म फिलअप करोगे तो वहाँ आपको ऐसे वर्ड्स देखने को मिल जाएंगे जिसकी ट्रांसलेशन आपको आती नहीं है, तो आपको हर चीज़ इक्वली तरह से सीखनी चाहिए। शॉर्ट सेंटेंसेस सीखो, ग्रामर की फुल नॉलेज होनी चाहिए, तभी तो आप कोई भी सेंटेंसेस को फ्रेम कर सकते हो। प्रेपोजिशन आने चाहिए, कंजंक्शन आने चाहिए, आर्टिकल्स का यूज़ आना चाहिए, सभी ग्रामर की सभी नॉलेज रखिए, तभी आप सेंटेंसेस को फ्रेम कर सकते हो। अगर आसपास के किसी लोगों ने आपसे ये पूछ लिया कि क्या नाउन क्या होते हैं, तो आपको नाउन भी आने चाहिए। अब बात ये आती है कि मैम English ग्रामर कैसे सीखे, सेंटेंसेस कैसे सीखे। तो गाइस मैंने अपने चैनल prienglishclasses पे 75 डेज़ की spoken English कोर्स स्टार्ट की हूँ, आप वो विजिट कर सकते हैं, या फिर यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो English के कोर्स करवाते हैं, आप वो उनसे सीख सकते हैं। लेकिन अगर आप सीखते हैं तो एक वीडियो का प्रॉपरली पूरा वॉच करना होगा, तभी आपको फुल नॉलेज मिलेगी। अगर आप थोड़े बहुत देखते हैं तो आपको उतना समझ नहीं आएगा, इसलिए आप जो भी टॉपिक देखते हो, जो जिसकी भी वीडियोस देखते हैं, आपको पूरी वीडियोस देखनी चाहिए और उसे कंटिन्यू 75 डेज़ की अगर चैलेंज है तो 75 डेज़ तक आपको वो देखना होगा। अगर 30 डेज़ की है तो 30 डेज़ तक आपको कंटिन्यू करना होगा, देन आप English बोलना सीख जाओगे। अब ये बात आती है कि मैम प्रैक्टिस कैसे करें, तो गाइस प्रैक्टिस करने की भी बहुत ही आसान तरीके हैं। मैंने कैसे की थी, मैं जो वीडियोस देखती थी, मैंने भी यूट्यूब से ही अपनी English को इम्प्रूव किया है। मैं जो वीडियोस देखती थी अपने फ्रेंड्स में शेयर करती थी और मैं अपने फ्रेंड्स के साथ कॉन्वर्सेशन करती थी। अगर आप फ्रेंड्स आपके साथ नहीं हैं तो आप घर में भी उसकी आप घर में भी उसे प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। जो शॉर्ट सेंटेंसेस आप बोलते हैं या फिर लॉन्ग सेंटेंसेस बोलते हैं उसे ऑडियो में रिकॉर्ड कर लीजिए, देन आप उसे सुनिए कि आपने कितनी इंप्रूव की है। या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ आप बोलते हैं तो उनके साथ English में कॉन्वर्सेशन कीजिए। अगर आपके पास पार्टनर नहीं है तो आप खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो, मिरर में देखकर आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ऑडियो रिकॉर्डिंग में आप प्रैक्टिस कर सकते हो या फिर फ्रेंड्स के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो। क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आप जिस इन्वायरमेंट में रहते हो वहाँ सभी लोग English बोलते हैं। घर में फैमिली English, घर की फैमिली English नहीं बोलते हैं, बाहर के लोग जो होते हैं वो भी English नहीं बोलते हैं, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि हम भी English ना बोले। अगर हमें English बोलना है तो हमें खुद से English को सीखना होगा।
हमें as a Hindi medium student सही माहौल नहीं मिल पाता है, इसीलिए कहीं ना कहीं मैं पीछे रह गई।
बट पता नहीं क्यों मेरे दोस्त मेरे दोस्त मुझे देखकर हंसते थे।
क्योंकि साथ बोलने वाला कोई नहीं था और ऐसा माहौल नहीं था जहाँ लोग बिना डर के, बिना घबराहट के अंग्रेज़ी में बात कर पाएँ।
तो एक बात करने वाला हो तो वो सही माहौल मेरे अकॉर्डिंग होगा।
मैं एक पार्टनर के साथ कम्युनिकेट कर सकूं और वो मुझे जज ना करे।
हम आपको समझते हैं, तभी तो josh talks english speaking app ने बनाया है आपके लिए एक ऐसा माहौल जहां आप अपने जैसे बिगनर्स के साथ कॉल पर बात कर English सीख सकते हैं, वो भी दो रुपए प्रतिदिन से कम में। तो आज ही जुड़िए।